नमस्कार दोस्तों, मैं हूं jignesh parmar और आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस चैनल nivesh gyan में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं introduction of flexi cap fund के बारे में, जो कि एक नई category है जो Equity Schemes के अंदर ऐड की गई है। तो इस महत्वपूर्ण जानकारी को अच्छे से समझने के लिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना बेहद ज़रूरी है। अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं flexi cap fund category के बारे में। दोस्तों, करीब दो महीने पहले सेबी के द्वारा एक सर्कुलर जारी किया गया था और वो था मल्टी कैप फंड के स्ट्रक्चर की रीवैम्पिंग के बारे में, जिसके हिसाब से अभी जितनी भी मल्टी कैप category की स्कीम थी उसका जो स्ट्रक्चर था वो लार्ज, मिड और स्मॉल कैप में 25%, 25%, 25% Equity जितना ही होना चाहिए। इस तरह का सर्कुलर सेबी के द्वारा दिया गया था। दोस्तों, अब तक क्या हो रहा था कि मल्टी कैप category की स्कीम में आपको लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट के लिए किसी भी प्रकार की कंडीशन नहीं थी। कंडीशन थी तो बस एक ही थी कि उस स्कीम के अंदर कम से कम 65% Equity या तो फिर equity related instrument में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। लेकिन ये नए सर्कुलर के हिसाब से तीनों के तीनों कैपिटलाइजेशन में 25% का वेटेज दिया गया था। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि मल्टी कैप category की स्कीम अपने अच्छे रिटर्न की वजह से इन्वेस्टर में काफ़ी फेमस हो चुकी है। तो जब ये सर्कुलर आया तो बहुत सारे इन्वेस्टर को सवाल उठे थे कि अब ये सारी स्कीम क्या करेगी। दोस्तों, सेबी के इस सर्कुलर ने बहुत सारे इन्वेस्टर को चिंता में डाल दिया था। इसकी वजह यह है कि बहुत सारी मल्टी कैप category की स्कीम में उन लोगों ने मिड कैप और स्मॉल कैप का पोर्शन बहुत ही कम रखा था। फॉर एग्जाम्पल, हम एयूएम के हिसाब से मल्टी कैप category की सबसे बड़ी स्कीम है वो है kotak स्टैंडर्ड मल्टी कैप। उसका एयूएम है करीब साढ़े उनतीस हज़ार करोड़ और ये है एयूएम है तीस सितंबर का। दोस्तों, इसके अंदर आप लार्ज कैप का पोर्शन देखने जाओ तो करीब है 82%, मिड कैप का 15.2%, स्मॉल कैप का 0.64%। तो यहाँ पर अगर इस स्कीम को नए स्ट्रक्चर के हिसाब से रीवैम्प करना पड़ेगा तो लार्ज कैप में से करीब 60% जितना उसको रिडम्पशन करके मिड कैप और स्मॉल कैप को अलॉट करना पड़ेगा, जिससे उसकी स्टेबिलिटी पर भी बहुत सारा प्रॉब्लम आ सकता है। इस तरह से एक और स्कीम है H D F C equities fund, इसका एयूएम करीब साढ़े अठारह हज़ार करोड़ के आसपास है। इसमें भी अगर आप लार्ज, मिड और स्मॉल कैप का पोर्शन देखने जाओ तो लार्ज कैप का है 84.3%, मिड कैप का है 10.9% के आसपास और स्मॉल कैप का है करीब साढ़े चार परसेंट के आसपास। तो यहाँ पर भी अगर उसको 25 25 25 का रेशियो अगर सेट करना है तो करीब 60% के आसपास लार्ज कैप में से रिडम्पशन करके मिड कैप और स्मॉल कैप को अलॉट करना पड़ेगा। इससे वही स्टेबिलिटी और रिटर्न का प्रॉब्लम आ सकता है। मल्टी कैप category में बहुत सारी स्कीम ऐसी थी जिसमें ये प्रॉब्लम था, तो सेबी ने बीच का रास्ता निकाला है और एक नई category जनरेट की है जिसका नाम है Flexi Cap Fund, जिसके अंदर आप कोई भी स्कीम को रख सकते हैं। इस category के अंदर जो भी स्कीम रहेगी उसके लिए एक ही कंडीशन है और वो है 65% Equity या तो फिर Equity related instrument में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। उस स्कीम की एएमसी को अपनी उस स्कीम के लिए सूटेबल बेंचमार्क सेलेक्ट करना होगा और अपनी इस स्कीम का नाम उसी category की स्कीम के नाम से रखना पड़ेगा। इस category के अंदर जो भी नई स्कीम आएगी या तो फिर कोई और category की स्कीम को अगर इसके अंदर कन्वर्ट करते हैं तो उसका नाम भी बदल के इसी category की स्कीम के हिसाब से रखना पड़ेगा। इसके अलावा इसके अंदर और कोई भी कंडीशन नहीं है। दोस्तों, ये थी जानकारी नई category flexi cap fund के बारे में। इसके अंदर आप large mid cap small cap का जो रेशियो है वो कोई भी रख सकते हो, लेकिन Minimum investment 65% Equity या तो Equity related instrument में होना चाहिए। दोस्तों, ऐसा करने की ज़रूरत इसलिए भी थी क्योंकि स्मॉल कैप और मिड कैप का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो इतना नहीं है कि लार्ज कैप में से रिडम्पशन करके उसके अंदर इन्वेस्टमेंट किया जा सके, इसलिए सेबी ने ये बीच का रास्ता निकाला है। अब हमें जानकारी लेनी है Kotak standard flexi cap fund scheme के बारे में। दोस्तों, जैसे कि पहले ही मैंने आपको बताया कि फ्लेक्सी कैप के अंदर आप कोई भी दूसरी स्कीम को, एग्जिस्टिंग स्कीम को आप कन्वर्ट कर सकते हैं, तो इसीलिए kotak standard multi cap scheme को kotak एएमसी ने Flexi Cap Fund में कन्वर्ट करने का फैसला लिया है। kotak ने ऑलरेडी सेबी में स्कीम की category को चेंज करने के लिए रिक्वेस्ट दे दी है और जैसे ही रिक्वेस्ट अप्रूव हो जाएगी, परमिशन मिल जाएगी, तो इसके बाद kotak standard multi cap fund का नया नाम होगा kotak standard flexi cap fund और kotak की मल्टी कैप category की जगह खाली पड़ेगी। तो दोस्तों, kotak की इस स्कीम में बाकी सब कुछ पहले जैसा ही है, सिर्फ नाम बदला है। उसका एसेट एलोकेशन, उसका फंड मैनेजर, उसकी Equity टीम, सब कुछ एज it is है, कुछ भी नहीं बदला है, सिर्फ इसके अंदर नाम बदला है। क्योंकि ये फंड काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा था, काफ़ी अच्छा एसेट अंडर मैनेजमेंट था और ये इन्वेस्टर में भी काफ़ी फेमस स्कीम थी और इसकी स्टेबिलिटी और रिटर्न के लिए, तो इसीलिए kotak ने इसके अंदर छेड़छाड़ ना करते हुए इसकी category को चेंज करने का फैसला लिया है। तो बहुत जल्द ही kotak standard multi cap fund kotak standard flexi cap fund के नाम से जानी जाएगी और इसका नाम भी चेंज हो जाएगा और बहुत जल्द ही ये आपके पोर्टफोलियो वैल्यूएशन रिपोर्ट में भी रिफ्लेक्ट करेगी। दोस्तों, याद रखना है, सिर्फ नाम बदला है और कुछ भी नहीं। ये थी जानकारी Flexi Cap Fund category के बारे में और kotak स्टैंडर्ड ने जो अपनी category चेंज की है उसके बारे में।
तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, अच्छे से समझ में भी आई होगी। इसे लाइक करें, कमेंट करें, कुछ परेशानी है कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी करें। तो दोस्तों मैं jignesh parmar अब आपसे विदा लेता हूं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।